हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? इस वीडियो में हम बात करेंगे DC versus RR dream11 prediction grand league point of view से। स्मॉल लीग का video full stats based already मैंने डाल दिया है, वो आपने नहीं देखा तो आप वो भी जाके देख सकते हैं, उस पर फुल स्टैटिस्टिक्स आपको देखने को मिल जाएंगे। इस वीडियो में हम क्या टारगेट करेंगे, हम टारगेट करेंगे कुछ ऐसी रैंक्स, जैसे पिछला मैच जो दिल्ली का हुआ था, दो दिन पहले ही हुआ था दिल्ली का मैच, पंजाब को जब उन्होंने हराया था, सिर्फ एक विकेट गई थी और उन्होंने पूरा टारगेट चेस कर लिया था। सेम मैच में हमारी FORECAST फैमिली से ये अभी भाई हैं, अभी कूल, इनका मुझे मेल आया था और इनका टीम नेम है माय लक is my माँ। तीस लाख इनके पास आप देखोगे जो लोग थे उसमें इनकी 72 रैंक, 4500 भी जीते। इवन इनकी एक और रैंक अच्छी आई थी I think, ये आपको देखने को मिल रही है, 1500 भी ये जीते थे। मजे की बात यह टीम फोर और टीम टू, ज्यादा टीम लगी भी नहीं इन्होंने, चार पांच ही टीम में इतना अच्छा कर लिया। टीम कॉम्बिनेशन देखो इनका, टीम कॉम्बिनेशन अगर आप देखोगे उसमें आपको सारी टीम अच्छी मिलेगी। एक आधी इनकी गलती क्या, देखो लिविंगस्टोन भी नहीं लिए इन्होंने, तो इनकी टीम में एक आधी गलती रह गई थी बस। I think इनके पास ललित यादव नहीं है, ठीक है, और एक आधा इनको जो बेस्ट्रो की जगह पंजाब का कोई और प्लेयर चाहिए था जो थोड़ा रन्स वाला रहता। बाकी टीम इनकी फुल एकदम बढ़िया टीम है। इवन सीवीसी अच्छे से शायद रिवर्स होता तो और बेहतर हो जाता, बट मजा आया। ऐसा ही कुछ आज भी ट्राई करेंगे, ठीक है। आज भी दिल्ली का मैच है, कॉम्बिनेशन पे जाना, मैं आपको हर कॉम्बिनेशन, मैं आपको अगर एग्जांपल दूं, फॉल्स वन मैं आपको एक ही बार दिखाऊंगा, लेकिन अगर मैंने दिल्ली में दिखाया उसे आप राजस्थान में भी बनाना, राजस्थान दिखाया है तो उसे दिल्ली में भी बनाना, समझ रहे हो। अब देखना ध्यान से वीडियो। लेकिन अभी उससे पहले अगर आपने यूट्यूब पे हमें सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लो। वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जल्दी से जाके हमारे चैनल के टेलीग्राम में जुड़ जाओ। दो लाख चालीस हजार लोग जुड़ चुके हैं और वेरीफाइड चैनल है, बहुत लोग पैसे मांग रहे हैं, अभी उनका भी आज पर्दाफाश करने वाला हूं इसी वीडियो में। तो बिल्कुल थोड़ा सेफ खेलो, लेकिन ऐसे लोगों के पीछे मत जाओ, ठीक है। चलिए अब हम आगे की बात करते हैं। अब ना आपको कुछ महारथी दिखा रहा हूं हमारी फील्ड के। वैसे तो सौ में से पचानवे बंदे, नब्बे बंदे ऐसे ही हैं, सपोर्ट फिर भी लोग उनको करते हैं, पता नहीं क्यों। मीठी गोलियां शायद वो देते हैं इसलिए, जो रियलिटी बताता है, जो अवेयरनेस फैलाता है, जो एजुकेशन फैलाता है, जो इस फील्ड में है ही नहीं, वो बंदे को लोग कम सपोर्ट करते हैं। अब आपको क्या करना है वो आपके ऊपर है, मैं आपको कुछ फोर्स नहीं कर रहा। लेकिन अब ये देखो, ये बंदे ने सब वही चीजें बोली, मैंने इसका नाम भी नहीं लिखा टेलीग्राम चैनल का। किसी को बेइज्जत करना हमारा काम नहीं है, हमें यही सिखाया गया किसी का नाम खराब नहीं करना। लेकिन मैं आपको दिखा रहा हूँ लोग कैसे हैं। इस बंदे ने सेम टू सेम वही चीजें डाल दी, मेरे स्क्रीनशॉट, मैंने जो बोला था सैम्स चार विकेट थे, क्या हुआ है, बूम बूम लिख दिया इसने वीडियो पे, आ, ये हमारे विनिंग स्क्रीनशॉट पे। अट्ठावन में से सिर्फ सैंतीस कॉन्टेस्ट जीते हैं। आदत क्या है FORECAST फैमिली की, अट्ठावन में से अट्ठावन वाली आदत है, है ना। और उस पर ये बूम बूम लिख रहा है, और पता क्या कर रहा है, पैसे मांग रहा है। यही चैनल वाला पैसे मांग रहा है, नाइन नाइनटी नाइन दो मैं जिताऊंगा। ये घंटा जिताएगा जो अपना कुछ लिख ही नहीं पा रहा, ये घंटा जिताएगा बताओ। चलो जिता भी दिया तो भी आपको खुद पे विश्वास नहीं होता क्या, कैसे से लोग हैं यार फील्ड में, ठीक है। अब ये देखो, ये बंदा भी पैसे मांग रहा है, चार चार पांच पांच हजार रुपए मांग रहे होते हैं ये पैकेजेस के। हद होती है, मतलब प्राइम के नाम पे प्राइम मिनिस्टर को पता लग गया ना, वो भी परेशान हो जाएगा कि भाई चल क्या रहा है। अब आप ये देखो एडिटिंग देखो, ऐसे एडिटिंग तो बहुत गुरु करते हैं, अगर आप ध्यान से देखोगे बहुत गुरु करते हैं, समझ जाओ खुद। बट समझो, दो कप्तान कैसे कर लिए इस भाई ने, ये कैसी एडिटिंग हुई भाई, मुझे भी सिखा दो, ये कैसे कर लेते हो? मुझसे तो वीडियो एडिट होने में एक डेढ़ घंटा परेशानी निकलती है, वो भी मैं कर नहीं पाता अच्छे से। ये भाई ने क्या किया है ऐसा, इसके दो दो कैप्टन है। अबे भाई ये तो ग्रैंड लीग जीत जाएगा रोज, दो दो कैप्टन कैसे कर लिए इसने? समझदार आप खुद हो, ठीक है। कुछ ग्रैंड लीग पिक्स आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। इन सब पे ध्यान देने की बजाय आप फोकस करते हैं वीडियो पे, ठीक है, क्या आज इंपॉर्टेंट है। अगर आप सब चीजें देखो, इसमें दो प्लेयर ऐसे हैं जो हाईली सिलेक्टेड है, सैमसन और ऋषभ पंत। दोनों को आज कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करना है। सिमिलर टीम में, अलग टीम में कोई दिक्कत नहीं है। मैंने ऐसा कोई कॉम्बिनेशन नहीं दिखाया जिसमें captain Samson vice captain Rishabh Pant हो। आपको ट्राई करना है, या captain Pant vice captain Rishabh, ये आपका होमवर्क समझ लो, आपको ऐसा कॉम्बिनेशन ट्राई करना है, ठीक है। क्योंकि सबका ध्यान वार्नर बटलर पे है, इसका मतलब ये तो नहीं है ना ये दोनों भी तो बेस्ट ही हैं, इनको मौका तो मिले। अब ओपनर आउट होंगे तो मिलेगा। आज मुझे लग रहा है ओपनर प्लस फाइव, बॉलिंग अच्छी है दोनों टीम्स की, मुश्किल है, ठीक है। स्पेसिफिकली अगर यहाँ पे आप देखोगे तो ट्रेंट बोल्ट के मैचअप्स वार्नर शॉ के आगे, तो ओपनर वाला थोड़ा मुश्किल है आज, तो ये चीज़ ट्राई करना। बट हाँ, एक दो ओपनर वाले भी करना। अब देखो ये बहुत सारे प्लेयर है, सबको तो ट्राई करना नहीं है, कैसे ट्राई करेंगे? ये लो सिलेक्टेड पिक्स है, इसमें जो मेरे फेवरेट है रवि अश्विन आज काम कर सकते हैं, ऑफ स्पिनर वार्नर को पांच बार आउट कर चुके हैं, लेफ्ट हैंडर ऋषभ पंत भी है, ठीक है, अक्षर पटेल भी हैं, अश्विन आज काम आ सकते हैं, और इवन राइट हैंडर्स को आउट कर सकते हैं। पृथ्वी शॉ को एक गेंद डाली है उन्होंने आज तक, उस पर ही आउट किया है। पीयूष भाई एक ही गेंद क्यों डाली है, लास्ट टाइम दोनों दिल्ली कैपिटल्स में ही तो थे पिछले दो सालों से, इसलिए, ठीक है। अब यहाँ देखो रियान पराग का कम सिलेक्टेड है, ट्राई कम ही करना, बट अच्छे प्लेयर हैं, मौका उतना नहीं मिल रहा, थोड़ा सा क्रिटिसिज्म भी चल रहा है, बट कैचिंग पोजीशंस में भी रहते हैं। जो मेरे फेवरेट है उसमें मैंने आपको ये बताया, रवि अश्विन, सरफराज खान, रोवमैन पॉवेल, करुण नायर, तीनों में से एक को तो ट्राई कर ही लेना एटलीस्ट। करुण नायर स्पिन बहुत बढ़िया खेलते हैं, इनको काउंटर करना पड़ेगा। अगर बटलर आउट हो गए, देवदत्त पडिक्कल आउट हो गए, आठवें ओवर में अगर आ गए करुण नायर, खेल सकते हैं आज, स्पिनर को काउंटर करना पड़ेगा इनको, ठीक है, ये ध्यान रखना। साथ में पॉवेल और सरफराज में से एक को ट्राई करना, दोनों को इकट्ठे मत करना, एक को ट्राई कर लेना, दोनों को इकट्ठे मत करना। रोवमैन पॉवेल अगर आपको लगता है दिल्ली का टॉप ऑर्डर बहुत अच्छा करेगा, फिनिशिंग में काम आ सकते हैं। अगर आपको लगता है एक आधा ओपनर जल्दी आउट होगा तो सरफराज को ट्राई कर लेना, इवन बाय पिक कर लेना एक्सचेंज में, ठीक है, ध्यान रखना, बाईस में या बीस में थे। अब ये ही ऑप्शंस है। प्रसिद्ध का, रहमान का सिलेक्शन कम है तो ये कुछ खास ऑप्शन हो जाते हैं। शार्दुल का होम ग्राउंड है, इनको तो मैंने स्मॉल लीग में भी ट्राई करने को बोला ही हुआ है। तो ग्रैंड लीग के कुछ यही प्लेयर थे। अब चलते हैं आगे कॉम्बिनेशन में जहां मजा आएगा। दिल्ली और राजस्थान दोनों की लाइनअप्स आपको यहाँ पे देखने को मिल रही है। बात करो अगर दिल्ली की, छह में से तीन मैच जीते हैं, तीन हारे हैं। अगर बात करूं राजस्थान की, छह में से चार मैच जीते हैं, दो हारे हैं। दोनों का क्रम मैंने लिखा हुआ है, इसी क्रम के हिसाब से हमने ग्रैंड लीग टीम्स करी हैं। हालांकि मेरे को ज्यादा चेंजेस आज लग भी नहीं रही दोनों टीम में होंगे, तो काफी ध्यान से देखना। अगर बाय चांस कोई चेंज हो जाए, मान लो एक एग्जांपल मुस्तफिजुर की जगह अगर एनरिक नोटिया आ जाए, ये होगा नहीं, अगर आ जाए तो, तो जहां मुस्तफिजुर है डायरेक्टली एनरिक नोटिया ले लेना, आपकी ग्रैंड लीग टीम वैसी सी हो सकती है। लेकिन टीम्स कॉपी करने से पहले समझना, सोच है ये, ये सोच आपको लेनी है, टीम्स नहीं। चलिए अब आगे चलते हैं, अब देखते हैं आज मैं क्या सोच आपको देने वाला हूं।
देखो पहले हम कुछ देख रहे हैं राजस्थान के फेवर में टीम और समझ रहे हैं, समझ रहे हैं, यही सेम आप दिल्ली में करोगे अगर दिल्ली चेस करती है तो, ठीक है। जो चेस करे उसके फेवर में ज्यादा करना, ठीक है। और अपनी गट फील साथ में चूज किया करो, एप्लीकेशन की है कॉम्बिनेशन से ज्यादा सोच समझनी है, ये आपको हर मैच में हेल्प करेंगे, आईपीएल में ही नहीं कोई भी टूर्नामेंट हो। अब आप ये देखो बेसिक ओ प्लस फाइव, इसमें मैंने किया क्या है, पांच बॉलर लिए हैं राजस्थान के, पांच के पांच बॉलर मेरे पास आ गए, बीस ओवर मैंने राजस्थान के कवर कर लिए, ओपनर को ले लिए दोनों, बटलर और पडिक्कल। अगर दिल्ली एक सौ पचास का टारगेट दे, राजस्थान के दोनों ओपनर अगर चेस कर जाए, ये कॉम्बिनेशन सुपर हिट है, अगर दोनों ओपनर चेस कर जाए, क्योंकि दिल्ली का कोई बॉलर हमने नहीं लिया, क्योंकि दोनों ओपनर सारा चेस करेंगे, हमें विकेट चाहिए ही नहीं दिल्ली की तरफ से। राजस्थान के दोनों ओपनर से रन चाहिए, दिल्ली से चार ऐसे प्लेयर चाहिए जो हमें रन्स करके दे। अब उसमें आप फॉल्स वन भी ट्राई कर सकते हो, अक्षर को ले लो, क्या पता अक्षर टॉप फोर स्कोर्स में आ जाए, राहुल चाहर आ सकते हैं तो अक्षर क्यों नहीं, अक्षर तो फिर प्रूवन बल्लेबाज है, शार्दुल ट्राई कर लो, ये फॉल्स वंस बन सकते हैं। अब जरूरी नहीं है ना पांचों प्लेयर विकेट लें, तो ये देखो मैंने यहाँ अक्षर को ले लिया, रवि अश्विन को साइड कर दिया। अब हो सकता है इन पांचों में चार ही बॉलर को विकेट मिले, इन चारों को एक एक विकेट भी मिल जाए, अपना काम हो जाएगा। हमें विकेट किससे नहीं चाहिए, हमें अश्विन से नहीं चाहिए। अश्विन से अगर नहीं आई, अक्षर कुछ तो रन करेंगे, दस रन भी कर दिए, पांच रन भी कर दिए, कुछ काम आ जाएंगे, ये फॉल्स वन बन जाएंगे अक्षर पटेल। फॉल्स टू करना है, आपको लगता है तीन ही विकेट, तीन ही प्लेयर विकेट लेंगे, आपको लग रहा है कोई भी विकेट नहीं लेंगे मान लो, तो साथ में शार्दुल को ट्राई कर लो, कोई और बल्लेबाज ट्राई कर लो, इसमें रोमन पॉवल भी ले लो, वो भी तो कुछ रन कर सकते हैं, ठीक है। देन ये टॉप थ्री प्लस फोर है राजस्थान का, आपको लग रहा है टॉप थ्री चेस कर जाएगा, ये भी तो हो सकता है एक विकेट राजस्थान की भी जाए। अगर राजस्थान की एक विकेट जाएगी, एक विकेट लेने वाला प्लेयर भी तो आपको चाहिए, वो अक्षर काम करके दे सकते हैं एक विकेट का। फिर भी मैंने कप्तानी या बटलर और पडिक्कल को ही दी है, क्योंकि अगर डेढ़ सौ रन है, मुझे सौ रन इन दोनों से ही चाहिए, ठीक है। फिर सैमसन आके बीस पच्चीस कर जाए, प्लस विकेट कीपर भी हैं, अगर विकेट्स मिल रही हैं इन चारों को तो विकेट कीपर का भी रोल रह सकता है। तो ये कॉम्बिनेशन टॉप थ्री प्लस फोर है, ठीक है। अब ये देखो ओपनर ड्रॉप टू प्लस थ्री, यही कॉम्बिनेशन में मैंने ओपनर को हटा दिया, देवदत्त पडिक्कल नहीं है, सारा टारगेट सैमसन और बटलर चेस कर जाए। अगर कैप्टनसी सैमसन क्यों, क्योंकि मैं मानो पहले या दूसरे ओवर में ही विकेट, सैमसन भी तो बटलर जितना स्कोर कर सकते हैं, वो तो एडेड एडवांटेज विकेट कीपर का भी है, कैच कर सकते हैं, स्टंपिंग कर सकते हैं, वहां भी एडवांटेज है। नोट करिएगा, मैंने यहां अक्षर को नहीं रखा, मैंने यहां शार्दुल को रखा है। शार्दुल को रखने का क्या फायदा है, शार्दुल डाल रहे हैं पहला और तीसरा ओवर, पहला और तीसरा ओवर लास्ट मैच का डाला था अपने होम ग्राउंड वानखेड़े पे। अगर ये आउट कर दे, जो इन्होंने तीन बार कर रखा है देवदत्त पडिक्कल को, और अगले दोनों प्लेयर चेस कर लें पूरा टारगेट, ये टीम सुपर हिट हो सकती है। फिर ये जरूर ट्राई कर लेना, अगर राजस्थान चेस करेगी ये जरूर ट्राई करना आज, ठीक है। इसमें आप ठाकुर की जगह चाहे रहमान या खलील कर लेना, ये चेंज कर सकते हो, या अश्विन की जगह अक्षर कर लेना, क्योंकि अक्षर वही फॉल्स वन भी अप्लाई हो जाएगा, ओ ड्रॉप प्लस फॉल्स वन का मिश्रण बन जाएगा, समझ रहे हो। सोच बढ़ाते जाओ, इसी में मैं आपको पच्चीस कॉम्बिनेशन भी दिखा सकता हूँ, लेकिन वो तो ये बात होगी ना, कंफ्यूज कर दिया आपको। आपकी सोच पे आप क्या कर सकते हो, सोच नहीं लिमिट करनी अपनी, ठीक है। ये चीज अब आप देखना, ये तो आपको दिखा दिया मैंने। आगे के कॉम्बिनेशन है कुछ, मैंने जो और कॉम्बिनेशंस बनाए हैं। बोल्ट का मैचअप एडवांटेज बहुत ज्यादा है, डेविड वार्नर को बोल्ट ने आउट कर रखा है दो बार, ठीक है, पृथ्वी शॉ को आउट कर रखा है। जहां मैंने बोल्ट को किया कैप्टन, इन दोनों प्लेयर को मैंने बाहर कर दिया। बोल्ट को कैप्टन किया है, पहला ओवर डालते हैं, तीसरा ओवर डालते हैं, इवन डेथ में आके डाल सकते हैं एक आधा। यूजी चहल को वीसी किया है, पूरा राजस्थान की बॉलिंग को एडवांटेज दिया है। मोकोई को साथ में लिया और बॉलर नहीं लिए। शार्दुल ठाकुर को लिया है, अक्षर को लिया, रोमन पॉवल जो बाद में आएंगे ना दो विकेटों के बाद। आप देखो दोनों ओपनर आउट हुए, सरफराज आ जाएंगे, पॉवल आ जाएंगे, अगले ऋषभ पंत आएंगे, ठीक है, ये टू डाउन, ये वन डाउन, ये थ्री डाउन। उसके बाद फोर डाउन भी ललित यादव लेने हैं, ले सकते हो। मैंने अक्षर को भी ले लिया, ठाकुर को भी ले लिया। चेजिंग ये टॉप थ्री अगर कर जाए बहुत बढ़िया, ठाकुर को भी लिया, एक आधी विकेट ले लें, थोड़े रन कर दें। मतलब समझ रहे हो, बोल्ट को कैप्टन करना है तो कैसे ट्राई करना है, एक आधा तो अपना ड्रॉप कर ही सकते हो, दोनों कर दें, दोनों कर दो। मैचअप देख के चलो, इसमें मैचअप्स को यूज किया है, सिर्फ मैचअप पता होने से थोड़ी काम होता है, यूज कैसे करना है वो भी इंपॉर्टेंट है। स्मॉल लीग में आज मन है ना, अगर मन है अगर, देखो बटलर वार्नर करने पड़ते हैं, हम लोगों को सब कुछ देखना पड़ता है। आप लोगों का इतना ज्यादा हम पे वो होता है ना प्रेशर की हमें देखनी पड़ती है हर चीज, सिलेक्शन देखनी पड़ती है। आपका मन नहीं है, दिल कह रहा है ना वार्नर आउट होगा बोल्ट पे, क्या मेरा भी रहा है, बट मैं कर सकता हूँ क्या, थोड़ा रिस्क ज्यादा है, हिम्मत करनी पड़ती है, ट्राई करना जो फोर मेंबर खेल रहे हैं, ठीक है। अब ये चीज देखो, डीसी ओपनर्स को भी तो हमने फायदा देना है, इसमें मैंने पहले बल्लेबाजी मानी है दिल्ली से, इसीलिए इन दोनों को भी लिया है और पंत को भी लिया। अक्षर, मुस्तफिजुर, कुलदीप, खलील, दिल्ली के फेवर में ये टीम बनाई है अगर दिल्ली पहले बल्लेबाजी करे। अगर आपको लगता है दिल्ली पहले बल्लेबाजी नहीं कर रही तो जैसे वो भाई की हमने देखी थी ना जिनकी 72 रैंक थी, 4500 जीते थे, ये दिल्ली कैपिटल्स का चेज वाला है, ठीक है, ओपनर प्लस फाइव। इसमें आप ललित यादव को ले लो क्योंकि आज लेफ्ट हैंडर हैं दिल्ली में तो उनकी बॉलिंग यहाँ पे राजस्थान में उनकी बॉलिंग आएगी, वरना आप ठाकुर को भी ले सकते हो, क्या दिक्कत है। ठाकुर को हालांकि पंत वेस्ट कर रहे हैं काफी ज्यादा, ठीक है, कुलदीप को बहुत अच्छे से यूज कर रहे हैं और उनको वेस्ट कर रहे हैं, ये रियलिटी है। तो ये सब प्लेयर्स को आप ऐसे ट्राई कर सकते हो, you just don't have to go for false one Rajasthan में ही अगर चेजिंग हुई आप दिल्ली में भी बनाओ, एक आधा यहाँ बॉलर कम करके राजस्थान का बल्लेबाज बढ़ा लो। राजस्थान से कौन फॉल्स वन बन सकता है? रवि अश्विन, ओबोड मकोय जो कुछ स्कोरिंग कर लेते हैं, ठीक है। अभी कल Exchange22 में देखो क्या धमाल मचाइए, एक प्लेयर बोला था गेम चेंजर तिलक वर्मा, मैंने अपना इलेवंथ प्लेयर कल दिया नहीं था, पता कितने लोगों ने तिलक वर्मा को लिया, कमेंट्स देखो जाके कल, दो चार ना फालतू के कमेंट आ ही जाते हैं, बट वो मेरे को दो चार आते हैं ना, बाकियों को देखो 200-400 आते हैं, वो वो इग्नोर कर देते हैं, मैं दो चार भी नहीं कर पाता क्योंकि मैं मेहनत बहुत करता हूँ, ठीक है, कोई बंदे नहीं रखे हुए, मैंने सब कुछ खुद करता हूँ। अब ये देखो 162 का नेट प्रॉफिट इन्होंने क्या किया था, Exchange22 पहली बार ट्राई किया, ज्यादा समझ नहीं आया, कह रहे हैं समझ क्यों नहीं आया, प्लेलिस्ट है Exchange22 की, डाउन मतलब कि उसमें जाके देखो वीडियो कैसे बाय सेल करना मल्टी बैगर, दो वीडियो जाके देखो, इसी चैनल पे प्लेलिस्ट डली हुई है cric11 forecast पे। तो इन्होंने तब भी देखो समझ नहीं आया तो भी 40 का इन्होंने 162 प्रॉफिट कर लिया, 200 जीते थे 40 लगा के। अब ये भाई का देखो एक गेम चेंजर बोला था तो ये प्रजापति भाई ने पैसे लगाए, ये इनका है पचास से एक हजार रुपए, सिर्फ पचास रुपए लगाए थे, इसमें भी पचास में से आपका पांच रुपए माइनस कर लो बोनस, पैंतालीस रुपए लगा के एक हजार लेके आए हैं नौ सौ तिरसठ जेब में, एक हजार टोटल विनिंग है, नौ सौ तिरसठ का अगर इन्वेस्टमेंट इनकी माइनस कर लो प्रॉफिट। समझ रहे हो ये आप क्या कर सकती है? डाउनलोड करो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, ये भी देख सकते हो क्या मस्त जीते हैं, ठीक है। I think इनके पास पाँच सौ से पैंतीस सौ आया है, तो बहुत कुछ बढ़िया बढ़िया कर सकते हो ये ऐप में। आज की मेरी पिक्स आपको देखने को मिल रही है, मैं बाय सेल मल्टीबैगर किसको करने वाला हूं, ठीक है। ये मेरी पिक्स है, एप्लीकेशन डाउनलोड करो, दस हजार का रोज गिव अवे भी चल रहा है। Just mention your Exchange22 fantasy name, ठीक है। आज कोई कीवर्ड रह गया था तो कीवर्ड इस वीडियो में रख लेते हैं, कीवर्ड आज का रखेंगे लकी, लकी कीवर्ड है, लकी साथ में आपने कमेंट कर देना, ठीक है। अब यहां देखो मेरे बाय पिक्स, अक्सर Obed McCoy, Ravi Ashwin, Riyan Parag, Sarfaraz Khan, Shimron Hetmyer. Hetmyer को आज आपको रिस्क लग रहा है तो सेल भी कर सकते हो, ठीक है। बाद में यहां पे सेल मैंने किया देवदत्त को और पृथ्वी शॉ को। होल्ड में मल्टी बैगर, ये जो दस रुपए से चार सौ चार सौ वाले आ रहे हैं ना, इनमें किसको लेना है? Warner, Jos Buttler, Rishabh Pant, Sanju Samson, ये दोनों को ज्यादा लोग लेंगे। मैं आज सजेस्ट करूंगा इन दोनों पे चले जाओ, आज आप चले जाओ संजू और ऋषभ पे, क्योंकि बटलर और वार्नर पे रिटर्न कम होगा, जितने ज्यादा लोग ध्यान देते हैं उतना रिटर्न कम, इन दोनों पे कम लोगों का ध्यान होगा, ठीक है। ये कॉम्बिनेशन देखो, ये बॉलिंग लोअर कॉम्बिनेशन है। आज के मैच में सब लोग तीन विकेट कीपर लेके आएंगे, मैक्सिमम लोग तीन बल्लेबाज भी लाएंगे, बचे बाकी के पांच ही प्लेयर। तो क्यों ना आज हम बॉलिंग गलोर कॉम्बिनेशन ट्राई करें। ग्रैंड लीग में आज बॉलिंग गलोर कॉम्बिनेशन के हाई चांसेस लग रहे हैं पर्सनली। ऐसे कॉम्बिनेशन आज आपको जरूर ट्राई करने हैं जहां बॉलर ज्यादा हो, ठीक है। हो सकता है कि जहां सब बल्लेबाजों के लिए जाए, आज गेंदबाज चल जाए। मेरा नंबर वन टिप आज का ही है, नंबर वन, ठीक है। अगर आप ध्यान दो, मैंने इसमें राजस्थान फेवर किया, इसमें दिल्ली। राजस्थान फेवर किया तो बोल्ट वीसी है, तो फिर वही दो प्लेयर याद है ना मैचअप्स वाले, शॉ और डेविड वार्नर नहीं आपको देखने को मिलेंगे। करुण नायर को लिया है, स्पिन बढ़िया खेलते हैं, टिक्कर खेलते हैं इसलिए। शाहरुख खान को लिया, यहाँ शाहरुख खान कह रहा हूँ, माफ करना, सरफराज खान को लिया है, वन डाउन पे आएंगे, ठीक है। बाकी यहाँ पे साथ में शिमरॉन हेटमेयर को भी लिया है, ठीक है। मिडल ऑर्डर के प्लेयर्स पर भरोसा जताया है। सैमसन को लिया। पीयूष भाई आपने तो सभी ओपनर ड्रॉप कर दिए, देवदत्त पडिक्कल भी नहीं है आपस, ना ही दिल्ली के डेविड वार्नर, पृथ्वी शॉ है, ना ही बटलर है। कल क्या हुआ था, चार में से तीन ओपनर जीरो मार के गए, खाली उथप्पा तीस मारे थे। ट्राई करने में क्या जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे ऐसा कुछ, और अक्षर को भी लिया है, मुस्तफिजुर, कुलदीप, खलील, ज्यादा आरआर के बॉलर्स भी लिए हैं और सीवीसी भी किए हैं, लेकिन दिल्ली के भी लिए हैं। लो स्कोरिंग मैच चाहिए मुझे इस टीम के लिए। ये फुल दिल्ली फेवर है, इसमें सात प्लेयर आपको दिल्ली के दिख रहे हैं, ठीक है। इसमें मैंने वार्नर को भी रखा है, करुण नायर को, और यहाँ पे रखा है मैंने सरफराज खान को, ठीक है। अब यहाँ पे ध्यान देखना दोस्तों, अक्षर पटेल भी बढ़िया है, ठीक है, मुस्तफिजुर रहमान वीसी, कुलदीप और खलील कैप्टन। इसीलिए मैंने सैमसन बटलर को ड्रॉप किया क्योंकि ये स्टार्ट में ओवर डालते हैं। प्रसिद्ध, यूजी चहल और ट्रेंट बोल्ट को रखा है ऐसे कुछ कॉम्बिनेशन में। टेलीग्राम में नहीं जुड़े तो जल्दी से टेलीग्राम में आ जाओ, वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक है, टॉप के कमेंट में भी लिंक है। दो लाख चालीस हजार लोग जुड़ चुके हैं। Verified Telegram channel cric11 forecast, कहीं गलत नहीं जाना, इसलिए वीडियो की डिस्क्रिप्शन से आना, ठीक है। इवन यूट्यूब पे सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। लास्ट कॉम्बिनेशन अब हम देखने वाले हैं, ज्यादा लॉजिक नहीं, just going by gut feels, ठीक है। एक कुलचा कॉम्बो बनाया आज, बहुत देर बाद खेल रहे हैं, दोनों टॉप विकेट टेकर्स हैं इस आईपीएल के, one of the best spinners हैं, दोनों को रख लिया। कुलदीप कैप्टन किया है, यूजी चाहल वीसी किया है, दोनों स्पिनर से गेम बनेगी तो मजा आएगा। बाकी के बॉलर्स भी ज्यादा है, बॉलिंग और कॉम्बिनेशन है। बल्लेबाजी में वार्नर को रखा है जो स्पिन बढ़िया खेलते हैं, नायर को, और फिर वही जो हमने बात करी थी स्पिन बढ़िया जो खेलते हैं सरफराज खान, ठीक है, इन लिए रखा है। अगर आप नोट करोगे पंत और सैमसन को आज बहुत ज्यादा सीवीसी ट्राई करने का मन है इवन स्मॉल लीग में, तो क्यों ना यहाँ पे ट्राई किया जाए। पंत को कैप्टन किया है, पंत भैया पे भरोसा जताया है, वाइस कैप्टन अक्षर को किया है। काइंड ऑफ दिल्ली के फेवर में है लेकिन टोटली नहीं, इट्स अ मिक्स्ड कॉम्बिनेशन, ठीक है। लेकिन इसमें मैंने पंत से रन माने हैं, वार्नर से थोड़ा सपोर्ट, अक्षर, कुलदीप, खलील को लिया जो मेजर विकेट टेकर्स रहे हैं दिल्ली के, साथ में ट्रेंट बोल्ट और ओबेड मैकॉय हैं। इसमें क्योंकि मैंने पंत को कैप्टन किया है, यूजी चहल नहीं लिए, बड़ा रिस्क लिया है। पंत कब खेलेंगे अपनी बेस्ट इनिंग्स? ज्यादा से ज्यादा छह से सत्रह ओवर खेलेंगे, उस केस में यूजी चहल के ओवर निकल सकते हैं, इसीलिए बैक किया है। हो सकता है वो सामने वाले को भी आउट कर जाए, लेकिन एक मेथोडिकल रिस्क है। जहां पंत कैप्टन लेफ्ट हैंडर, वहां यूजी चहल को नहीं लिया। Now this combination unlikely zero, ठीक है। अनलाइकली जीरो क्या है, मैंने यहाँ वार्नर को नहीं रखा, अश्विन ने पांच बार आउट किया है वार्नर को और अश्विन को किया कैप्टन। सामने वार्नर के अलावा पृथ्वी शॉ को भी इन्होंने एक गेंद पे एक बार आउट कर रखा है। अश्विन को कैप्टन किया, रोवमन पॉवल को वाइस कैप्टन, अगर वो दोनों आउट हो गए, ठीक है, बाद में कौन आएंगे? सरफराज, ऋषभ पंत, रोवमन पॉवल। आज सरफराज ज्यादा ट्राई हो गए ना, मुस्तफिजुर रहमान, कुलदीप यादव, खलील अहमद, ठीक है। ये चीजों का ध्यान देना। मैंने ये कॉम्बिनेशन इस हिसाब से बनाया, ओपनर नहीं लिए अगर मैंने, आगे के प्लेयर पंत, पवल और सरफराज से रन माने हैं, ठीक है। ये रन करें, उसके बाद आके ये डिफेंड करें तो मजा आ जाए, ठीक है। इवन ट्रेंट बोल्ट और प्रसिद्ध कृष्णा को रखा है क्योंकि डेथ में भी विकेट्स जा सकती हैं, ये दोनों डेथ में डाल सकते हैं, इवन मकोई डाल सकते हैं, आपको मकोई लेना मकोई ले लो, बेसिक बस इतना ही था, ठीक है। तो एक चीज समझा करो, this all are concepts to explain you, to increase your knowledge, to enhance your thinking, किस हिसाब से आप सोच सकते हो। ऐसा सोचते हो तो कहीं ना कहीं गलती कर देते होगे, वो गलती ना हो इसलिए ये कॉम्बिनेशन है। Make sure to make some changes, directly copy करने से कोई नहीं जीतने वाला। कितने लोग देख रहे हैं ये वीडियो? मैं खुद बोल रहा हूँ ये टीम ग्रैंड लीग नहीं जीतेगी। क्यों? क्योंकि ये इतने लोग देख रहे हैं, सब लोग लगा लेंगे तो कौन जीतेगा? इसलिए आपको चेंजेस करने जरूरी हैं, ठीक है। Go by knowledge and change your thought and perspective कि भाई ग्रैंड लीग की टीम होती है, ग्रैंड लीग की टीम नहीं होती है। आपसे कोई पैसा तो नहीं लिया जा रहा, आपसे कोई चार्ज तो नहीं कर रहा। वीडियो में ऐड देखने को मिली आपको? कोई कुछ ऐड नहीं है वीडियो में, मजे से देखा करो वीडियो। हाँ, एंड में ऐड शायद आ जाए, वो यूट्यूब की होती है, वो उनकी मर्जी है, मैंने कोई ऐड नहीं डाली, ठीक है। नाउ एंजॉय करिए, मजेदार देखिए वीडियोस को रेगुलरली। सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो यार। चलिए अगली वीडियो में मिलते हैं।